हेलो और नमस्ते माई धियर फ्रेंज्स कैसे हो आप सब मैं उमीद करती हूँ कि आप सब बहुत खुश होंगे और सेफ होंगे तो आज है फैनस डे और यहा पर दूर लिः घरम हो चुका है और यहाँपर मैंने बनाया है रवा उत्थपव Pitts करके हो चुका है और मैंने किचिन का थोड़ा हब काम कम्प्लीट करके अभी मैं मेरे लिए प्रेग्फ़ट बनाऊंगी ये बैटर बनाने के लिए मैंने यूज किया है सूजी जो बारिक वाली सूजी होती है वो यूज की है कर्ण डाला है इसमें थोड़ा सा इस अराउंड 3-4 स्पून्स ओनियन डाला है धेर सारा सा धन्या पत्ती और मिर्ची और अपकॉस सॉल भी ऐड़ किया है जब तक हमारा डोसा वहां पे रेडी हो रहा है तब तक में बनाना कट कर लेती हूँ ये डोसा थिक्टेस पे थोड़ा सा मूटा होता है इसलिए कोई कोई इसे रवा डोसा बोलते है या कोई डोसा उत्तप्पा आप जो चाहे कह लो तो यहाँ पे मेरा यमी सा ब्रेक बस्ट रेडी है यहाँ पे है रवा उत्तप्पा जह भी हमने बनाया था केला कट किया है सॉस के साथ मैं डोसा एंजॉय करूँगी और हाफ कप मिल्क आज चाए पीने का मन नहीं था तो आज मैंने मिल्क ले लिया तो मैं मेक्शूर करती हूँ दिन में अटलीस्ट हाफ अगलास मिल्क ज़रूर प्यूँ कभी-कभी सुबह पी लेती हूँ या कभी-कभी रात को कल फ्लिपकार्ट से ये पार्सल आया था जिसे मैंने सानिटाइज करके साइड में रख दिया था तो चलो आज इसे उपन करते हैं तो ये प्रोड़क बेसिकली एक और्गिनाइजर है जो आप कहीं पे भी यूज कर सकते हो आपके किचिन में, बेड्रूम में, कबर्ड्स में, कहीं पे भी जहां पे आपको सम्मान और्गिनाइज करके रखना हो इसमें हम शेल्फ के उपर और नीचे दोनों जगह सामान रख सकते हैं ताकि हमारी स्पेस सेव हो जाए मैंने ये प्रोड़क मेरे किचिन के लिए मंगवाया था, बेसिकली किचिन कबर्ड्स में मंग्स रखने के लिए लेकिन इसकी साइज बहुत ज़्यादा छोटी है इतनी ज़्यादा छोटी है कि हमेरे जो मंग्स है वो भी इसमें शायद फिट नहीं होंगे चलो टेस्ट करके देखते है ये वाला जो टी बग है वो इसके अंदर फिट हो रहा है बट निकालने में और रखने में बहुत ज़्यादा एजी नहीं है थोड़ा डिफिकल्ट हो रहा है और जो दूसरा मंग है वो बिलकुल अंदर नहीं जा रहा है इसमें ये कटोरी बहुत एजी ली फिट हो रही है तो अगर आपको बहुत छोटा-छोटा सा सामान रखना है तो इसकी कॉलिटी अकर देखने जाए तो काफी अच्छी है बट इसकी साइस इस बिक प्रॉप्लिम बहुत जादा छोटी है तो ये और्गरणाइजर मुझे रिटन करना पड़ेगा सिंस जो परपस से मैंने खरीदा था वो तो अचीव नहीं हो सकता और इसकी कही और भी जग़ा पे यूज नहीं है मेरे घर में तो चलो देखते हैं दूसरा प्रड़क्ट अभी क्या है तो ये प्रड़क्ट मुझे इस तरह से पैकिंग करके आया है ये जो पाउच है इसके अंदर एर होनी चाहिए थी जिससे हमारे प्रड़क्ट को कुशन मिलता है लेकिन इसमें एरी नहीं है बट इस ओके क्योंकि हमारा प्रड़क्ट है वो बहुत स्चर्डी है और कुछ डलीकेट नहीं है इनकेज ये कुछ डलीकेट प्रड़क्ट होता तो शायर डैमेज हो सकता था तो बेसिकली ये बरतंद होने की पाउडर है जो हम डिश्वाशर में यूज करते हैं मेरी डिश्वाशर की पाउडर खतम हो गई थी और एमेजान में काफी टाइम से अवेलेबल नहीं थी लेकिन फाइनली अभी अवेलेबल हो गई है तो हमने इंस्टेंटली ओडर कर दी है पिछले दो साल से मैं डिश्वाशर में यही ब्रैंड की पाउडर यूज कर रही हूँ और इससे बरतंद बहुत अच्छे से साफ होते हैं और बहुत अच्छी शाइन देते हैं तो I always stick to this brand डिश्वाशर के उपर में एक अलग से डेमो व्लॉग ज़रूर बनाऊगी तो आप वो ज़रूर देखना इन केस अगर आप इंट्रेस्टेड हो तो फाइंड आट हाव आई यूज दो डिश्वाशर उसके क्या अडवांटीज डिसद्वांटीज है फ्रेंस पिछले वीक मुंबाई में बहुत साथा तेज बारिश और हवा आई थी तो उसके वज़े से मेरा जो पुदीना का प्लांट है वो पूरी तरह से कराब हो गया था तो मैंने क्या किया मैंने कल जाके पुदीना का पत्ते जो है वो मैंने मार्केट से खरीते थे तो उसके जो पत्ते है वो मैंने सारे निकाल के फ्रिज में रग दिये है उसकी चत्नी वगरे कुछ बनाऊंगी और ये जो रंडिया है उसके जो चुड़े चुड़े पत्ते ह वह मैने वैसे ही रखे ते जो बड़े वहरे पत्ते थे उसे निकाल दिया था और इसे मैंने रात भर एक ग्लास में पानी रल कर रख दिया था तो अभी मॉनिंग में उसे में मिट्टी में लगा दूगी मैंने काफी सारे पुदीना के वीडियोस देखेते पहले कैसे लगाना है तो काफी सारे वीडियोस में बताया गया था कि आप पुदीना के जो डंडिया है वो पानी में ही 4-5 दिन के लिए रंग तो वो अपने आप रूट्स निकालते हैं लेकिन दिस मेथर नेवर वर्क फर मी मैंने तीन चार बार ट्राइ किये मेनी ममी ने भी ट्राइ किया था बट इडिन वर्क आउट अगर आपके घर पर दूप आती हो तो आप इसे दूप में ज़रूर रखना ये बहुत फास्ट ग्रो करता है और अगर दूप नहीं आती है तो आप उसे चाप में रख सकती हो पर प्लीज मेक शूर आप इसे इंडॉर मत रखना पुदीना का प्लान बहुत ज़दा बड़ा ग्रो नहीं होता तो आप इसे छोटे पॉट में भी लगा सकते हो ये इसकी एडवांटेज है और अगर आप वाइड पॉट में लगाओगे जैसे मैंने लगाया है तो उसका डेबल बेनिफिट होगा वो बहुत चल्दी से मल्टिप्लाइ हो जाता है ये प्लान बहुत इजी तो ग्रो है और उसे कुछ मेंटेनस की जादा जरूरत नहीं होती आप तीन चार मैने में एक बार थोड़ी सी खाद डाल दो काफी हो जाती है और ये अपने आप फैल दे जाता है तो ये प्लान की जो अपडेट्स होंगे मैं आपको एवरी टेन डेज में किसी व्लॉग में ज़रूर आड करूंगी तो इनकिस आप वो देखना चाहो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर तो मेरे पास पुदीना की पहुत सारी डंडिया थी जो उस पॉट मे वही फिट नहीं हो रही थी तो इसलिए मैंने ये नयां दुसरा व्लावाला पॉर्ट लिया है इसमें जो मृटी थी वह तोड़ी सी ड्राइ हो गई तो इसलिए मैंने इसमें थोड़ा सा पानी डाला है बहुत सादा पानी नहीं डालना रिपॉटिंग के टाइम otherwise मिट्टी बहुत चिकनी चिकनी और यूँनों सब चकह से फैर जाती है और बहुत चिकना चिकना हो जाता है तो मजा नहीं आता है लगाने के लिए तो अभी यहाँ मैंने मिट्टी को लूजन अप कर दिया है इसमें बीच में होल लगा दिया है और चो बाकी जितनी भी डंडिया मेरे पास बची है ना उसको मैंने सब एक साथ ले लिया और पाट में लगा दिया क्योंकि एक लगाने में बहुत टाइम जा रहा था और में बहुत सारा पुदीना हो गया था तो सारे प्लांस को हम उसके जगह पे अभी वापस रख देंगे तो लेद आव एंजॉई इन दियार ओन होम और यह जो शेल्ट से मैंने नए ही लगाए है प्लांस रखने के लिए ताकि जो नीचे की फ्लोर स्पेस है वो खाली रहती है और क्लीनिंग के लिए बहुत आसान हो जाता है तो यह जो तीसरा वाला पॉट है वो अभी वी एमटी है इसमे नया प्लांस जल्दी आने वाला है और यह हैंड पेंटिट पॉट है यह जो स्पाइडर प्लांट है यह मैंने रीपॉट किया था मतलब मैंने बस और यह एक मास्टर प्लांट है उसमें जो नए नए बेबी स्पाइडर प्लांट आये थे उससे मैंने यह लगाया है और यह है जेड प्लांट फ्रेंज अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगा हो तो प्लीज वीडियो को लाइक ज़रूर करके मुझे सपोर्ट करना और अगर आप मेरी नएने वीडियो भी देखना चाहोगे तो चैनल को सब्सक्राइब दी करना